दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में और साथ ही साथ उनसे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले बात करने वाले हैं ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के बारे में, क्योंकि आज ही के दिन सेबी ने ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड को एक काफ़ी बड़ा झटका दिया है, जिस कारण से कल के दिन आपको इस शेयर्स के अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। आप देख सकते हैं सेबी ने आज ही के दिन अपने जो एएसएम लिस्ट का सर्कुलर है, लॉन्ग टर्म लिस्ट का और शॉर्ट टर्म लिस्ट का, उसे पब्लिश कर दिया है और उसके अंदर हमें ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड का नाम देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड, जो कि अभी तक हमें लॉन्ग टर्म एएसएम लिस्ट की स्टेज टू के अंदर देखने को मिलता था, उसे स्टेज टू से स्टेज फोर के अंदर शिफ्ट कर दिया गया है। तो यहाँ पर अगर आपने खरीदारी कर रखी है तो अब आपको तुरंत अलर्ट हो, अलर्ट हो जाना है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि इस पर स्पेशल इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है और साथ ही साथ इसे एएसएम लिस्ट के स्टेज फोर में भी डाल दिया गया है, जिस कारण से यहाँ पर आपको शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में, जिसका नाम है DEEPAK NITRITE लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, केमिकल सेक्टर से बिलोंग करती दिग्गज कंपनी DEEPAK NITRITE को लेकर एक काफी शानदार न्यूज आज के दिन निकलकर आ रही है। आप देख सकते हैं क्रेडिट रेटिंग यहां पर आज के दिन निकलकर आई है, जिसमें लॉन्ग टर्म क्रेडिट रेटिंग की बात करें तो DEEPAK NITRITE की जो 490 करोड़ रुपए की बैंक फैसिलिटी है उसमें ए वन प्लस की रेटिंग मिली है DEEPAK NITRITE को, और उसी के साथ में जो 200 करोड़ रुपए की कमर्शियल पेपर है उसकी भी जो रेटिंग है वो पॉजिटिव निकल कर आई है। तो यहां पर काफी शानदार न्यूज हमें देखने को मिल रही है। लॉन्ग टर्म रेटिंग को भी अपग्रेड कर दिया गया है, जो डबल ए माइनस हमें देखने को मिल रही थी, अब वो हमें डबल ए देखने को मिल रही है। वहीं सात सौ छप्पन करोड़ रुपए की जो शॉर्ट टर्म बैंक फैसिलिटी है उसकी रेटिंग भी ए वन प्लस निकल कर आई है। तो यदि आपने DEEPAK NITRITE लिमिटेड के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर डेढ़ परसेंट तक की शानदार तेजी देखने को मिल चुकी है और कल के दिन भी इस शेयर के ऊपर आप नजर बनाए रख सकते हैं। कंपनी फंडामेंटली काफी ज्यादा स्ट्रांग है, तो यहां पर भी अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली बाय ऑन डिप करते हुए चल सकते हैं। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं अनदर अपडेट के बारे में जो कि सुजलॉन एनर्जी की तरफ से निकलकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, सुजलॉन एनर्जी के अंदर प्रमोटर्स ने आज ही के दिन माल बेचा है और इसकी जानकारी खुद कंपनी की तरफ से दी गई है। जी हाँ दोस्तों, इनसाइडर ट्रेडिंग आज के दिन हमें सुजलॉन के अंदर देखने को मिल रही है। ये इस महीने की सेकेंड इनसाइडर ट्रेडिंग हमें देखने को मिल रही है, जिसमें आप नाम भी देख सकते हैं बिपिन हरीलाल शाह, जो कि सुजलॉन एनर्जी के अंदर एक डेजिग्नेटेड पर्सन है। उन्होंने सुजलॉन एनर्जी के लगभग छह लाख पचास हजार शेयर्स को यहां पर सोल्ड आउट किया है। आप देख सकते हैं जिनकी वैल्यू की अगर बात करी जाए तो लगभग चौंतीस लाख चौरासी हजार पाँच सौ पैंतालीस रुपये इनकी वैल्यू बनती है। तो आज के दिन हमें सुजलॉन के अंदर भी इनसाइडर ट्रेडिंग देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी रहती है तो इस शेयर्स के अंदर भी आपको डाउनवर्ड ट्रेड देखने को मिल सकता है, यानी कि प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो सुजलॉन के अंदर अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तभी आप यहां पर इन्वेस्टमेंट कर कर रखिएगा।
दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर कंपनी के बारे में जिसका नाम है TCS, Tata consultancy services limited, जहां पर आज के दिन TCS के अंदर हमें दो बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है। सबसे पहली न्यूज आप देख सकते हैं, TCS rank number one in customer satisfaction in the Netherlands. तो नीदरलैंड के अंदर TCS को नंबर वन रैंक हासिल हुई है, जो कि एक काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है किसी IT sector company की फर्स्ट पोजीशंस पर आने के लिए। और साथ ही साथ सेकंड बड़ी अपडेट की बात करें तो Fletcher building partners with TCS and globe Google Cloud to drive growth through data and digital innovations. तो यहाँ पर आज के दिन हमें एक और बड़ी पार्टनरशिप TCS के साथ में देखने को मिल रही है, जिसको लेकर भी काफ़ी बड़े मोमेंट आपको लॉन्ग टर्म में TCS के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो यदि आपने TCS के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर आप खरीदारी करने का मन बना रहे हैं तो इस गिरावट का आप बेनिफिट उठा सकते हैं और इस शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हुए चल सकते हैं। अगर आपने TCS के अंदर ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखा है और अगर आप बायबैक के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो सिर्फ आखिरी दो दिन अब आपके पास बचे हैं। यदि आप बायबैक के अंदर अप्लाई करके काफ़ी अच्छी प्रीमियम को अर्न करना चाहते हैं तो बायबैक को बायबैक के अंदर कैसे अप्लाई करना है आपको उसकी कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको लास्ट वीडियो के अंदर बता चुका हूं। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को चेकआउट नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी उस वीडियो को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं अब टाटा ग्रुप की कंपनी TATA POWER लिमिटेड के बारे में। TATA POWER के IPO को लेकर काफी बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि TATA POWER का बिजनेस काफी ज्यादा डाइवर्सिफाइड हमें देखने को मिलता है। बहुत सारे सेक्टर्स में TATA POWER इन्वॉल्व है, like electrical vehicle charging station, thermal power, business trading. साथ ही साथ बात करें तो TATA POWER हमें थर्मल पावर में भी देखने को मिलती है, रिन्यूएबल पावर में भी देखने को मिलती है। अभी जो सबसे ज़्यादा TATA POWER को रिक्वायरमेंट है वो इनकी रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर फंड रेजिंग की रिक्वायरमेंट है, यानी कि इन्हें इन्वेस्टमेंट चाहिए और लगभग 600 से 700 डॉलर का, जी हाँ दोस्तों 600 से 700 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट अभी इन्हें चाहिए और उसी इन्वेस्टमेंट की तलाश में ये ब्लैक रॉक के पास भी हमें जाते हुए देखने को मिले थे। साथ ही साथ सिंगापुर सॉवरेन फंड के पास भी हमें जाते हुए देखने को मिले थे, लेकिन अभी तक कोई फाइनल यहां पर अप्रूवल निकलकर नहीं आई है। तो यहां पर मार्च के मंथ के एंडिंग तक अगर यहां पर कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं आती है TATA POWER के अंदर तो TATA POWER के पास एक ही ऑप्शन है कि वो TATA POWER के रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को सेपरेट करके, यानी कि उसको डीमर्जर करके बाजार में IPO लेकर आ सकती है और बाजार में IPO के थ्रू फंड रेजिंग कर सकती है। तो यहां पर मार्च का मंथ देखना बहुत ज़्यादा जरूरी होगा कि कंपनी को कहीं से बड़ी इन्वेस्टमेंट मिलती है या फिर नहीं मिलती है। तो यदि आपने TATA POWER के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर भी आप नज़र बनाए रख सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर न्यूज़ के बारे में, जिसमें रिलायंस इंडस्ट्री को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट हमें देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं Reliance industry gets COC approval to acquire Sintex. यहां पर फाइनली जो सिंटेक्स के वोटिंग राइट्स निकल कर आए हैं, जो वोटिंग रिजल्ट निकल कर आए हैं, वो पूरी तरीके से रिलायंस के फेवर में निकल कर आए हैं। तो अब रिलायंस इंडस्ट्री ने सिंटेक्स को पूरी तरीके से एक्वायर कर लिया है। और इसी दौड़ में हमें ट्राइडेंट लिमिटेड का भी नाम देखने को मिल रहा था, लेकिन फाइनली रिलायंस इंडस्ट्री ने पूरी तरीके से ये जो अप्रूवल है ये रिलायंस इंडस्ट्री को मिल चुका है। आप देख सकते हैं the COC approved the resolution plan submitted by Reliance jointly with Asset Care and Resolution Reconstruction Enterprises with 100% of their votes. तो पूरी तरीके से फेवर में हमें ये वोटिंग देखने को मिली है और जिसका बेनिफिट रिलायंस इंडस्ट्री को लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। तो यदि आपने रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर आप इन्वेस्टमेंट करने का मन बना रहे हैं तो डेफिनेटली इस न्यूज़ के आने के बाद में इस शेयर्स के अंदर भी आप फ्रेश पोजीशंस बनाने का मन बना सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट अपडेट्स के बारे में जो कि एलआईसी के IPO के लिए निकल कर आ रही है। जैसा कि आपको पता है कि एलआईसी का IPO अभी हमें पेंडिंग देखने को मिल रहा था, लेकिन आज के दिन एलआईसी IPO को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि गवर्नमेंट ने जो ड्राफ्ट पेपर्स थे वो सेबी को फाइल कर दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, अब बहुत जल्दी हमें एलआईसी के IPO की जो डेट है, जो प्राइस बैंड है, वो बहुत जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। तो यदि आप भी एलआईसी के IPO के लिए एक्साइटेड हैं और अगर आपने अभी तक अपना फ्री डीमेट अकाउंट नहीं ओपन करा रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं और एलआईसी के IPO के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।